एक और मशहूर अदाकार का जवान बेटा दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गया। अदाकार का बुरा हाल। कौन है वो मशहूर अदाकार जो अपने सीने में जवान बेटे की मौत का गम उठाए हुए हैं? जान सकेंगे आप इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको शोबिज़ से आने वाली हर नई अपडेट बआसानी मिल सके। नाज़रीन, पेरेंट्स के लिए उनकी औलाद बहुत बड़ी नेमत है और वो उनके जिगर का टुकड़ा होती है। औलाद के हवाले से कोई भी गम हो, वालदैन अपनी औलाद के गमों को बर्दाश्त नहीं कर पाते और बहुत ही दुखी हो जाते हैं। और जवान औलाद की मौत का सदमा ऐसा सदमा है जो कि भूले से भी भुलाया नहीं जा सकता। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही एक मशहूर तरीन अदाकार के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि अपने बेटे को खो चुके हैं और उसे बहुत याद करते हैं। वो मशहूर अदाकार हैं रशीद महमूद। रशीद महमूद पाकिस्तानी टेलीविज़न इंडस्ट्री के सीनियर और लेजेंड अदाकार हैं और उनको कौन नहीं जानता। वो बहुत से ड्रामास में अदाकारी के जौहर दिखा चुके हैं। वो ड्रामों में भी दुखी फादर का रोल करते दिखाई देते हैं। हमेशा वो सीरियस रोल्स ही करते हैं, लेकिन रियल लाइफ में भी वो कितने दुखी हैं ये हम आपको बताते हैं। रशीद महमूद ने रिसेंटली अपने एक इंटरव्यू में बताया है कि उनके बेटे का कुछ अर्सा पहले इंतकाल हुआ। उनके बेटे को अचानक ही 20 साल की उम्र में हार्ट अटैक हुआ और जवान बेटे की मौत ने उनको तोड़ कर रख दिया। रशीद महमूद ने बताया कि जवान बेटे की मौत का दुख बहुत बड़ा है, लेकिन मैंने कभी इस बात का गिला नहीं किया, क्योंकि हम अल्लाह से गिला नहीं कर सकते। औलाद अल्लाह ताला की नेमत है, औलाद अल्लाह ताला की अमानत है और वो जब चाहे उसे वापस ले सकता है। इसलिए मैं अल्लाह ताला से गिला करने पर यकीन नहीं रखता, बल्कि हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए और उससे ही मदद मांगनी चाहिए कि वो हमें सब्र दे। रशीद महमूद की ये बात सुनकर आप भी जान गए होंगे कि वो ना सिर्फ बड़े अदाकार हैं बल्कि बहुत बड़े इंसान भी हैं और बहुत बड़ा हौसला भी रखते हैं। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है हौसला और सब्र देता है। आपको रशीद महमूद के जवान बेटे की खबर सुनकर कैसा लगा? आपको रशीद महमूद के बेटे का जानकर कैसा लगा? यकीनन आप भी बहुत अफसुर्दा हुए होंगे। कमेंट्स में अपनी कीमती राय देना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। शुक्रिया।